हेलो मेरे बीएलओ साथियों, कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। आज हम बात करेंगे house to house survey की, यानी कि घर घर सर्वेक्षण 21 जुलाई से 21 अगस्त, याद है ना? बीएलओ साथी आ रहे हैं आपके द्वार। उसके लिए आपको क्या करना है? house to house survey के लिए, house to house survey के लिए आपको अपने blo app पर काम करना है, जिसकी वीडियो मैंने बना रखी है। इस वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको नई नई वीडियो मिलती रहे। पूरी जानकारी देखने के लिए पूरी वीडियो जरूर।
ये हमने अपना कर लिया blo app ओपन और ये आ गए हमारे total voter, male female third gender. ठीक है, अब क्या करेंगे हम इसको थोड़ा सा हमने ये देखिए ऊपर किया। अब house to house survey भी है और बीएलओ रजिस्टर भी है। तो हम पहले करेंगे house to house survey की बात, बीएलओ रजिस्टर की बात मैं अगली वीडियो में बताऊंगा। ये देखिए हमने अपना house to house survey का वो ओपन करा। अब क्या है, अब हमारे पास ओपन करने के बाद दो ऑप्शन आएंगे। एक है हमारा add pop census left hand side पे और एक है व्यू फैमिली मेंबर। तो सबसे पहले हमने इसको सेक्शन वाइज कर लिया है। हाँ, सेक्शन नंबर एक दो तीन चार जो भी है, इसको हम फिल्टर लगा के अपना गली वाइज भी कर सकते हैं। जैसे गली नंबर एक दो तीन, जिस भी आप गली में जाएंगे, जिस भी सेक्शन में जाएंगे। सेक्शन क्या होता है? सेक्शन होता है हमारी वोटर लिस्ट के फ्रंट पेज पर लिखा हुआ गलियों की संख्या। सेक्शन नंबर एक पे कौन सी गली है, सेक्शन नंबर दो पे कौन सी गली है। उसके बाद हम, हमने ये सेक्शन वाइज ऑल कर लिया है। अगर हमें इसमें किसी का हाउस नंबर से भी ढूंढना है या फिर वोटर I card के नंबर से ढूंढना है तो भी हम सर्च कर सकते हैं। जैसे हम एरिया में गए और कंटिन्यूस में मकान नहीं मिले तो हम उसको भी सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर मैग्नीफाइंग ग्लास दे रखा है, नीचे फिल्टर दे रखा है, इससे भी। अब हमें क्या करना है, ऐड टू पॉप सेंसस पे क्लिक करना है। ये देखिए, ये फिल करना ज़रूरी है सभी का। ये एक सेंसस का रिकॉर्ड है। जैसे हम किसी भी हाउस पर गए और उसमें हमें ये पता करना है कि कितने पुरुष की संख्या है, कितनी महिला की संख्या है, कितने हमारे थर्ड जेंडर हैं, कितने मेल हैं, फीमेल हैं, कितने थर्ड जेंडर हैं। जैसे हमारे यहाँ पर एक मेल है या मान लीजिए दो मेल है और एक फीमेल है, थर्ड जेंडर हमारा कोई नहीं है। इसको हम नीचे करेंगे। अब अगला क्वेश्चन है total number of PWD living in the house. जिस हम एड्रेस पर गए वहाँ पर हमें दिव्यांग व्यक्ति कितने मिले, अगर हैं तो यहाँ फिगर भर देंगे, महिला पुरुष या थर्ड जेंडर, नहीं है तो छोड़ देंगे। ठीक है, ये सैंपल था तो इसलिए यहाँ करके मान लीजिए हमारा यहाँ पर एक फीमेल है, ओके, इसको हम फिर सबमिट कर देंगे। ये हमारा सेंसस कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब हम यहाँ जाएंगे, हम आ गए अब किस पर, देखिए मैं दोबारा दिखाता हूँ। हम व्यू फैमिली मेंबर, जो ये एक आई सी बनी हुई है, व्यू फैमिली मेंबर पर गए, हम आए आदित्य कुमार द्विवेदी, जो भी इनका नाम होगा, जो भी मिलेंगे हमें इस पर, इस पर जो ग्रीन ब्लू सा आ रहा है ना, इस पर क्लिक करना है हमें। ओके, ये देखिए उसका स्टेटमेंट टू आ गया, हाउस नंबर आ गया, उसका कॉन्स्टिट्यूएंसी आ गई, डिस्ट्रिक्ट आ गई, पार्ट नंबर चेक कर लीजिए, कौन से सेक्शन का है वो चेक कर लीजिए। उसके बाद एप्लीकेंट की पर्सनल डिटेल आ जाएगी, उनका नाम, उसका वोटर आई कार्ड का नंबर, उसका जेंडर, उसका रिलेटिव टाइप, फादर है, हस्बैंड है, और उनकी फ़ोटो आ जाएगी। आप फ़ोटो पे क्लिक करेंगे, फ़ोटो आप जूम करके भी देख सकते हैं, फ़ोटो सही है नहीं है, ठीक। ईमेल आईडी है तो फिल कर दीजिए। यहाँ पर नीचे आती है उनकी एज, एज और डेट ऑफ बर्थ दोनों आ रही है। अगर कोई करेक्शन है तो आप कर सकते हैं, अगर उन्होंने पहले कोई डॉक्यूमेंट लगा रखा है तो उसको आप व्यू करके देख सकते हैं। ये उनका आ गया एड्रेस, एड्रेस में कोई करेक्शन है तो आप उसको ठीक कर सकते हैं। नीचे आ गई करेक्शन की बात मैं बाद में बताऊंगा, ठीक। यहाँ पर उसकी ये आ गया period of ordinary residing at this palace, कब से वो इस पते पर रह रहे हैं। तो यहाँ पर एक कैलेंडर है, कैलेंडर पे मान लीजिए हमने ऊपर क्लिक करा, ये 2020 से रह रहे हैं, ओके, तो यहाँ पर 2020 आ गया। Photograph of the elector is correct, अगर आपकी फ़ोटो ठीक है इलेक्टर की जिसको आप वेरीफाई करने गए हैं तो करेक्ट कर देंगे, अगर इनकरेक्ट है, ब्लर है तो यहाँ वो कर देंगे। अभी पहले मैं करेक्ट का बताऊंगा, करेक्शन का मैं अभी बताता हूँ थोड़ा आगे, ठीक। जुड़े रहिए वीडियो में पूरी में, एंड तक देखना तभी समझ में आएगा। Elector detail mention above on the house visit, जब आप गए तो सब कुछ ठीक था, उसने हाउस विजिट में सेम आ गया। D O B age in data, उसकी डेट ऑफ बर्थ ठीक थी डाटा में, सेम आ गया। अगर सेम नहीं है तो बताता हूँ, the address on house visit are same आ गया, आपके ही एरिया में था वो। अगर व्यक्ति दिव्यांग है, विकलांग है तो यस, नहीं तो नो, ओके। ये देखिए एक और चीज़ आ गई इसमें नई, आधार डिटेल। अगर एप्लीकेंट ने सिक्स बी का फॉर्म फिल कर रखा है तो यहाँ पर रिसीव आ जाएगा, अगर नहीं कर रखा है तो आप उनसे आधार कार्ड लेके फॉर्म सिक्स बी यहाँ पर फिल कर देंगे, ओके। अब आएगी उनकी information. On the visit application is found, आवेदक जांच के दौरान रहता पाया गया प्रेजेंट। अगर शिफ्टेड है तो शिफ्टेड करेंगे, एक्सपायर है तो डेथ सर्टिफिकेट ले लेंगे और फॉर्म नंबर सेवन ऑटोमेटिकली उसका यहाँ पर आ जाएगा। उसके बारे में बताता हूँ मैं आगे। अब अब detail are correct verify, yes, जो ऊपर सारी चीज़ें दे रखी है वो ठीक है कि नहीं। अब हम क्या करेंगे, हमने उसकी सारी जानकारी ले ली।
सारी जानकारी लेने के बाद यहाँ पर क्या कर देंगे हम, ऑल डिटेल्स वेरीफाई। ओके, ये नोटिफिकेशन बहुत आती है, खैर कोई नहीं। अगर जांच के दौरान एप्लीकेंट कोई आपको दस्तावेज देता है तो आप उसकी फ़ोटो खींच सकते हैं। आ, आपने पहले से ही फ़ोटो खींच के रख रखी है, सर्वर ना चल रहा हो तो गैलरी से ले सकते हैं। ओके, और इसको यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। देखिए अब इसके बाद क्या कर सकते हैं, हम इसे प्रीव्यू करके एक बार चेक कर लेंगे सबमिट करने से पहले। जो भी डिटेल थी, जो भी डिटेल बताई गई थी, सब कुछ सही है ना, क्योंकि एक बार सबमिट हो जाएगा फिर वो बैक नहीं आएगा। ओके, अगर कुछ एडिटिंग करनी है, कुछ छूट गया है तो हम कर सकते हैं। ओके, यहाँ हमने कर दिया इसको सबमिट। अब ये पूछेगा हमसे have you verify the attend information, जो भी आपने सब कुछ भरा है वो सब कुछ ठीक है ना, तो ओके। और ये ओके होने के बाद वेरीफाई सक्सेसफुली, आपका वेरीफिकेशन हो गया। देखिए राइट हैंड साइड पे ऊपर वेरीफाई आ गया है। अब मैं आपको दिखाता हूँ अगर किसी की करेक्शन करनी है तो। ओके, बैक में गए और ये आ गया हमारे पास एक फॉर्म एजान का। ओके, ये आ गया अजी जैन है ये। अजी जैन की मान लीजिए फ़ोटो या डेट ऑफ बर्थ या कुछ भी गलत है तो यहाँ पर हम उसका पहले हम लिखते हैं सबसे पहले कब से वो यहाँ पर रहती है, 2019 से मान लीजिए। ओके, अगर फ़ोटोग्राफ इनकरेक्ट है, ठीक, और सेम तो आएगा क्योंकि बंदा वहाँ मिला हमें तभी तो हम ठीक कर रहे हैं। अगर उसकी डेट ऑफ बर्थ गलत है या फिर एड्रेस गलत है, देखिए हमने जैसे ही कुछ करा तो हमारे नीचे क्या आ गया, फॉर्म नंबर एट आ गया। फॉर्म नंबर एट आते ही उसका वोटर आई कार्ड का डिटेल आ गई, same EPIC number. Okay, form अब फिल करेंगे हम उसका फॉर्म नंबर। तो हमें क्या करना है, हमें correction of entry in existing roll, जो हमारे रोल में दे रखा है उसमें हमें करेक्शन करनी है। फॉर्म नंबर एट हमें फिल कर देंगे उसका। फॉर्म नंबर एट फिल करने के बाद उसकी जो भी डिटेल मांगेंगे तो उसको हम यहाँ पे फिल कर देंगे। देखिए फॉर्म नंबर एट आ गया ना, ठीक। इसी प्रकार से मैं सभी करूँगा नहीं, सिर्फ मैं दिखा रहा था आपको। ओके, अगर सब कुछ सही है तो उसके डॉक्यूमेंट लगा देंगे। अगर कुछ भी करेक्शन है, आधार फिल करना है सिक्स भी कर देंगे। अगर परसेंट नहीं है, शिफ्टेड है तो शिफ्टेड में फॉर्म नंबर सेवन आ जाएगा। ओके, अच्छा इसमें ये आएगा एक अदर इलेक्टर ने बताया या फिर कोई ऑब्जेक्शन कर रहा है तो उसका वो आ जाएगा, उसका नाम, उसका वेरीफाई, सब कुछ। ओके, इसी प्रकार से आपको स्टेटमेंट टू फिल करना है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट।